अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ अपना आई makeup शेयर करी जो मैंने फ़र्स्ट टाइम किसी मॉडल के ऊपर किया है। तो आप मुझे अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपको ये कैसा लगा, अच्छा बुरा हर तरह का फीडबैक मुझे चाहिए ताकि मुझे पता चल सके कि मैंने कहाँ का क्या क्या कमी छोड़ी और नेक्स्ट टाइम मैं अपना makeup अच्छा और कर सकूँ। मुझे बहुत शौक है कि मैं makeup की एक पूरी एक आर्टिस्ट बन जाऊँ, मुझे makeup अच्छा सा आ जाए। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे दो शेड्स लेके इनकी आईब्रो को फिल किया है। हमारी मॉडल जो है वो आईब्रोज़ नहीं बनवाती, इसलिए मैंने कोशिश की है कि मैं कलर यहाँ पे मुनासिब ही रखूँ। तो मैंने सबसे पहले आईब्रोज़ को फिल किया, उसके बाद मैंने कंसीलर से दोनों आइज़ के जो है उसको एजिस को कंसील किया ताकि एक स्मूथ सी आपको आई लुक लगे। लेकिन मुझे जब इसको ऑफ कैमरा देखा तो मुझे लगा कि यहाँ पे थोड़ा सा लाइट है, तो मैंने ऑफ कैमरा में इसकी आईब्रोज़ को थोड़ा सा डार्क भी किया है। जिस कंसीलर से मैंने आईब्रोज़ को नीट किया उसी के साथ मैंने आई बेस बनाई है और इसको मैं ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से मैंने अच्छे से इसको ब्लेंड कर दिया ताकि एक स्मूथ से एक टेक्सचर आ जाए और आइज़ पर जब मैं makeup करूँ तो बहुत बहुत ही अच्छा सा औसम सा लगे आप लोगों को। मैंने अंडर आई भी इसको अप्लाई करने के बाद इसको ब्लेंड कर दिया ब्यूटी ब्लेंडर से। आई makeup के लिए जो मैं पैलेट यूज़ करी वो हमारे पास हुदा ऑब्सेशन कोरल ऑब्सेशन के नाम से है। ये मैंने लोकल मार्केट से परचेज़ किया है और फर्स्ट टाइम इसको मैं यूज़ कर रही हूँ आपके साथ इसका एंड मैं रिव्यू ज़रूर शेयर करूँगी कि मुझे कैसी लगी है। इसमें मैंने सबसे पहले जो शेड है, जो सबसे लाइट बेज कलर में जो शेड आता है जो हमारी आइज बेस के तौर पर यूज़ होगा, मैंने उसको लेके अपनी जो कंसीलर आइज़ की कंसील की थी आइज़ को, उसको मैंने अच्छे से जो है बेस को सेट कर लिया ताकि जो है क्रीज ये ना करे और जो मैं makeup करूँ तो वो लाइंस ना उसमें पड़े। तो मैंने अच्छे से पूरी आइज़ पे और आइज़ के जो जहाँ जहाँ मैंने कंसीलर अप्लाई किया था वहाँ वहाँ पे मैंने इसको अप्लाई कर लिया है। पाउडर से अच्छी तरह कंसील करने के बाद जो है मैं यहाँ पे अपना makeup स्टार्ट कर रही हूँ। मैंने यहाँ पे ये हुदा की ऑब्सेशन पैलेट में से मैंने यहाँ पे लाइट कलर का ब्राउन कलर लिया है। सबसे पहले मैंने अपनी जो डेप्थ एरिया, जो क्रीज एरिया, मैंने उसके ऊपर इसकी एक लाइन क्रिएट करके वहाँ पे मैंने इसको अच्छे से ब्लेंड किया। डेप्थ एरिया कौन सा होता है, जब आप अपनी आइज़ ओपन करते हैं तो इसके ऊपर जहाँ पे आपको डेप्थ एक नज़र आ रही होती है आइज़ में, उसको आप अपना क्रीज एरिया कहते हैं। उस पर मैंने इस कलर को अप्लाई करके मैंने इसको अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। दोनों तरफ मैंने आइज़ पे ऐसे ही किया है। इसके बाद मैंने क्या किया है, इनकी आइज़ क्योंकि हुडेड थी तो मैंने थोड़ा सा ऊपर वाली साइड पे, यानी कि जो क्रीज एरिया उसे थोड़ी सी ऊपर मैंने इनकी आइज़ पर अच्छे से ब्राउन कलर दे के एक डेप्थ क्रिएट की है। नेक्स्ट मैंने जो है इससे ब्राउन कलर का थोड़ा सा डार्कर कलर जो इसमें पैलेट में मौजूद था उसे लेके इसी क्रीज एरिया लाइन को मैंने वी शेप में अच्छे से मैंने अप्लाई किया। वी शेप मैंने थोड़ी सी जो है अब आईब्रो की तरफ से उठा के थोड़ी सी बनाई है ताकि जो है इनकी आइज़ जो है थोड़ी और अच्छी प्रोमिनेंट आपके सामने हो।
और जो है ये we shade को मैं अच्छे से अपनी पहले वाली जो मैंने क्रीज लाइन बनाई थी उसके साथ मैंने इसको अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। We area बनाने के बाद अच्छे से ब्लेंड करने के बाद मैंने एक थर्ड नंबर पे एक दोबारा ब्राउन कलर लिया जिससे मैंने इनकी आईब्रोज बनाई थी, उसी को मैंने लेके पूरी अच्छे से पूरी आंख के जो मैंने क्रीज एरिया और जो we area बनाया उसको मैंने अच्छे से दोबारा से ब्लेंड आउट किया है।
आउटर आई को और क्रीज एरिया को अच्छे से ब्लेंड करने के बाद मैंने जो है अपनी आईलिड के ऊपर जो है कंसीलर को अप्लाई किया था और इसके ऊपर एक मैंने लाइट सा पिगमेंटेड कलर है पिंक, उसको अप्लाई किया, लेकिन ये वीडियो में रिकॉर्ड नहीं हुआ because मुझे पता नहीं चला था वीडियो बंद हो गई है। तो मैंने इसको अप्लाई कर दिया जिससे मेरे खूबसूरत सा एक आई makeup जो है वो रेडी हो गया है। अब मैंने इसके बाद क्या किया, मैंने दोबारा एक खाली ब्रश लेके जो इसके एजेस थे पिंक वाले आई शेडो को उसको अच्छे से ब्लेंड आउट कर दिया है।
अच्छे से ब्लेंड आउट करने के बाद जो मैंने जो सबसे पहले मैंने ब्राउन कलर लिया था, मैंने उसी के साथ एक एंगल ब्रश के साथ मैंने अंडर आईज़ पे इसको अप्लाई किया। अंडर आई पे लगाने के बाद अच्छे से मैंने इसको आउटर कॉर्नर के साथ जो मैंने आउटर एजेस बनाए थे उसके साथ मैंने इसको अच्छे से ब्लेंड कर दिया, जिसके इनकी आंखें जो हैं वो बड़ी बड़ी सी लग रही हैं। उसके बाद मैंने क्या किया, मैंने गोल्डन कलर का जो हाइलाइटर लिया है, बहुत ही पिगमेंटेड हाइलाइटर था ये, जिसको मैंने इनर कॉर्नर्स पे अप्लाई किया है बोथ साइड पर, और जिससे एक आपको खूबसूरत सा एक लुक लग रहा है। कुछ लोग वाइट कलर का हाइलाइटर भी अप्लाई करते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे गोल्ड कलर का लगा रही हूँ क्योंकि मुझे ये अच्छा लगता है ज़्यादा। इसी से मैंने इनकी ब्रो बोन को भी
इनर कॉर्नर को हाईलाइट करने के बाद जो है मैंने इनके आईलाइनर लगाया है, जो मैंने एक विंग शेप में इसको आईलाइनर दिया है। वीडियो को मैंने फॉरवर्ड चलाया ताकि आप लोगों को वीडियो ज़्यादा लॉन्ग ना लगे। और आईलाइनर लगाने के बाद जो है मैंने अंडर आई, इनकी आइज़ के अंदर जो है मैंने वाइट पेंसिल, मिस रोज़ की मेरे पास वाइट पेंसिल थी, मैंने उसको अप्लाई किया है। उम्मीद करती हूँ मेरी आपको ये वीडियो अच्छी लग रही होगी। तो मेरे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अंडर इसके बाद मैंने जो है लास्ट में मैंने मस्कारा अप्लाई किया है। मेरा प्लान था कि मैं पहले आई लैश लगाऊंगी, लेकिन इनको फर्स्ट कोट करने पे मुझे इनकी आई लैश बहुत ज़्यादा अच्छी लगी थी और इसलिए मैंने इनको सिर्फ दो कोट इनके आई लैश के उस पर ही दिए हैं, मस्कारे के ही दिए हैं, और जिससे इनकी आंख बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है। और मैंने जो लोअर हमारी लैश थी उस पर भी सिर्फ मस्कारे को अप्लाई किया है। ये है मेरा मॉडल का फाइनल लुक। होप कि आपको अच्छा लगेगा।
मुझे इस पैलेट की जो है पिगमेंटेशन बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है। आप लोग मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को ये लुक कैसा लगा है और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।